स्टार्ट करते हैं Ecology Series के Part 48 से जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Degradation by Improper Resource Utilization and Maintenance यानि कि जब resources को धंग से utilize नहीं किया जाता या फिर उसको धंग से maintain नहीं किया जाता तो क्या-क्या चीज़े होती हैं The degradation of natural resources can occur not just by the action of pollutant but also by improper resource utilization practices यानि कि natural resources का degradation होता है सिर्फ और सिर्फ pollutants के action की वज़े से नहीं but improper use करना किस तरह से use किया जा रहा है उस पे बहुत जादा dependent होती हैं चीज़े Soil erosion and desertification अब इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे The development of the fertile top soil takes centuries देखिए जो सबसे उपर की top soil होती है उसको develop करने में बहुत टाइम लगता है जो सबसे fertile soil है जिस पे plant वगरा गरो करते हैं उसको actually develop करना is a very huge task बहुत टाइम लगता है But it can be removed very easily due to human activities like over cultivation, unrestricted grazing, deforestation and poor irrigation practices लेकिन अराम से बहुत कम टाइम में वो उपर से remove हो सकती है कैसे? Human activities जो उसको effect करती है जैसे की over cultivation भाई crop उगाई उगाए चले गए कोई मरक नहीं पड़ता की soil की quality का क्या हो रहा है unrestricted grazing Same चीज गाय को चराने लेके गए भाई चराते चले गए क्योंकि ऐसा होता है लोग सोचते हैं कि सबस्टाजादा यूस हो सके natural resource को use कर लो Deforestation, पेड काट दिये बहुत सारे poor irrigation practices, सचाई धंग से नहीं हुई और उसकी वज़े से क्या होता है? Arid patches of land ऐसे land बन जाते हैं जो बिलकुल dry होते हैं ठीक है जो हाँ पे एक टाइम पे बहुती greenery हुआ करती थी अब वो dry patches of land बन चुके हैं When large barren patches extend and meet over time For example, आपको एक देती हूँ जिसे कि यहाँ पे एक patch बन गया पूरे हरे भरे forest पे फिर यहाँ एक patch बन गया फिर यहाँ एक patch बन गया कुछ टाइम बात क्या होगा? With over time क्या होगा? यह तीनों patch एक पूरे के पूरे क्या बन जाएंगे? एक के एक पूरा patch बन जाएगा तो these are the things which are causing damage to the soil ठीक है, so इसकी वज़े से क्या लिखा है? इसने की बात में एक time आयगा कि desert create हो जाएगा Internationally, it has been recognized that desertification is a major problem nowadays particularly due to increased urbanization यह मान लिया गया है कि जो desertification है जिस तरह से desert create हो जाता है अच्छे खासे land पे due to many human factors वो एक problematic चीज है जिसकी वज़े से क्या हो रहा है? काफी problem बढ़ रही है और यह, इसका main कारण क्या है? Increased urbanization पहले लोग गाउं में रहते थे इतने selfish नहीं थे for need, जो भी चीज़े होते थे resources, उनको तमीज में जिसे कहते है कि बहुत ही अच्छे से use किया जाता था अभी हो गया है कि पानी बहा जा रहा है या फिर कुछ भी मतलब practices ऐसे हो रही हैं कि बिल्कुली छोड़ दिया deforestation यानि कि घर बनाने के लिए बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाने के लिए बिल्कुल खराब कर रहे है we are being very selfish हम लोग नहीं सोच रहे हैं कि आगे इसका damage क्या होगा तो ये एक factor है जो affect करता है हमारे जो भी proper resource है उसको ठीक है एक और चीज़ हम next जो पढ़ने वाले हैं that is waterlogging and soil salinity now waterlogging and soil salinity irrigation without proper drainage of water leads to waterlogging in the soil देखिए सचाई जब होती है या पानी को कहीं पी ले जाने की विवस्ता अच्छे से होती है तो problem नहीं होती बट अगर ऐसब कुछ नहीं है तो क्या होगा पानी एक जगे एक खटा होना शुरू होगा waterlogging क्रॉप्स को खराब करता ही है वाटर लॉगिंग की वज़े से जो सॉल्ट है ना वो सॉयल की सर्फिस पे आ जाता है जो सॉल्ट है वो डिपॉजट हो जाता है बड़ी सी मोटी सी लेयर की तरह है जो भी लेंड होता है उसकी सर्फिस पे और वो फिर प्लांट की रूट के साथ कलेक्ट होना शुरू हो जाता है और यह जो increased salt content है वो crops की growth के लिए बहुत ही बेकार है और agriculture के लिए काफी damaging है Water logging and soil salinity are some of the problem that have come in the wake of the green revolution यह जो water logging है और soil salinity मतलब salt का नमकीन होना बिलकुल salt उसमें layer बना लेता है उस problem को देखा गया जब green revolution start हुआ जब crops वगरा एक साथ start हुई तोर्स utilization and maintenance अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक कमेंट सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा उसके लावा अगर आपको ecology series के और पार्ट दिखें तो मैने नीचे description box में playlist कर लिंक डाला है वहाँ पर आपको सारे पार्ट मिल जाएंगे वना डिरेक्ली home page या फिर playlist पर जाके आप playlist सर्च कर सकते हैं वहाँ भी आपको biology section के एंटर सब कुछ मिल जाएगा थैंक्यू सो मच